रूस यूक्रेन के संकट के बाद रूस और अर्जेंटीना भारत के लिए सूरजमुखी के तेल के प्रमुख सप्लाईकर्ता देश के रूप में उभरे हैं। अगस्त महीने में इस खाने के तेल का आयात नवासी दशमलव छह फीसदी बढ़कर एक लाख पैंतीस हजार टन पहुँच गया है। विश्व का प्रमुख वनस्पति तेल खरीदार भारत सूरजमुखी तेल के लिए आयात पर निर्भर है और यह कुल एडिबल oil import का 16 फीसदी है। रूस यूक्रेन संकट से पहले भारत में आयात होने वाला 70 फीसदी सूरजमुखी तेल यूक्रेन से आता था, जबकि 20 फीसदी रूस से। लेकिन इस साल फरवरी के अंत में रूस के यूक्रेन पर हमले के बाद से आयात पूरी तरह से प्रभावित हो चुका है। इस साल अगस्त में भारत ने मुख्य रूप से रूस और अर्जेंटीना से लगभग एक लाख पैंतीस हजार टन सूरजमुखी तेल और तुर्की से इससे कम मात्रा में तेल आयात किया है और ये पिछले वर्ष के इसी महीने के इकहत्तर हजार तीन सौ चालीस टन से नवासी दशमलव छह फीसद अधिक है। कुल सूरजमुखी तेल आयात में से रूस से आयात इस साल अगस्त में बढ़कर बहत्तर हजार सात सौ अस्सी टन हो गया है, जो कि एक साल पहले इसी अवधि में अट्ठाईस हजार आठ सौ चालीस टन था। इसी तरह से अर्जेंटीना से भी सूरजमुखी तेल का आयात इस साल अगस्त में बढ़कर तीस हजार छह सौ टन पहुँच गया, जो कि एक साल पहले इसी महीने में बारह हजार पाँच सौ टन था। अगस्त में तुर्की से करीब चौदह हजार पाँच सौ अट्ठासी टन का आयात किया गया। सी के आंकड़ों से पता चलता है कि अगस्त 2021 में देश ने यूक्रेन से तीस हजार टन सूरजमुखी तेल का आयात किया था। आपको बता दें कि भारत के प्रमुख आयात में पाम तेल भी शामिल है और इस साल अगस्त में इस तेल का आयात बत्तीस दशमलव छह चार फीसद बढ़कर नौ लाख चौरानवे हजार नौ सौ सत्तानवे टन पहुँच गया, जबकि एक साल पहले इसी महीने में सात लाख पचास हजार एक सौ चौंतीस टन था। पाम तेल उत्पादों में आरबीडी पामोलिन का आयात भी इस साल अगस्त में बढ़कर दो लाख दो हजार टन हो गया, जो एक साल पहले इसी महीने में एक लाख सत्तासी हजार टन था। हल्के तेलों की बात की जाए तो हल्के तेलों में सोयाबीन तेल का आयात इस साल अगस्त में बढ़कर दो लाख चौवालीस हजार टन पहुँच गया, जो कि पिछले साल एक लाख बयासी हजार टन था। सूरजमुखी का तेल भी हल्के तेल की श्रेणी में आता है और देश का कुल वनस्पति तेल आयात इस साल अगस्त में बढ़ा है और ये बढ़कर तैंतीस फीसदी बढ़कर चौदह लाख एक हजार दो सौ तैंतीस टन हो गया है, जो कि पिछले साल दस लाख तिरपन हजार आठ सौ टन था। सी के अनुसार कच्चे पाम तेल पर हाई export ड्यूटी और आरबीडी पामोलिन पर कम शुल्क के कारण आरबीडी पामोलिन का आयात पिछले साल के स्तर से अधिक रहा है। आरबीडी पामोलिन भारत के कुल खाद्य तेलों के आयात का बारह फीसद है, जो पिछले साल सिर्फ दो, दो फीसद था।
इसके अलावा पिछले साल चार महीनों में खाद्य तेल की गिरती अंतर्राष्ट्रीय कीमतों ने भारत के पक्ष में काम किया। देश अपनी घरेलू मांग को पूरा करने के लिए खाद्य तेलों के आयात पर निर्भर है। सी ने कहा है कि इस साल एक सितंबर तक खाद्य तेलों का भंडार छह लाख ग्यारह हजार टन रहने का अनुमान है और लगभग अठारह लाख पच्चीस हजार टन पाइपलाइन में। भारत मुख्य रूप से इंडोनेशिया और मलेशिया से पाम तेल का आयात करता है और अर्जेंटीना से सोयाबीन तेल सहित कच्चे हल्के तेल की कम मात्रा का आयात करता है। Bureau report, market times TV.